एक्चुली मिलिटरी इंपूट और हमारा CRPF का इंपूट दोनों गेदरिंग का एक सा और उनकी आधार पे हमारा एक टीम जो है किवेटी का टीम जो है साडो आपरिशन लांच गिया जानी भी गाग लोकिशन था गाउं का और उस गाउं से उत्तर की तरफ 600 मिटर और वहां के नाम लोग सर्च एंड डिस्ट्राइ आफ्रेशन चला रहते उस दोरान हमको जो है यह सब चीजें राप्त हुए हमारे जवान उसको गहनता से जांच करने के पुरांत यह सब चीजें मिली उसमें सिविल पुलिस का रेट भी साथ में था और मेरी टीम भी हमारे साथ थी तो आदमी तो कोई वहां से रिकवरी नहीं होया कोई ऐसा अमिल नक्सल या इस तरह का कोई अरजकता तो नहीं मिला लेकिन यह जो सामान जो मतलब इस तरह का यूज में आता है नक्सलियों के यह सब चीजें हमारे टीम ने सब्सक्राइए क्या लगता सकी गिला में नक्सल मोहमेंट बढ़ी हुई है लोगडोर में अगर यह हत्यार है तो कहीं न कहीं कुछ न कुछ तो मुमेंट है उनका इसमें कोई डाउट नहीं है आदमी कहीं न कहीं होगा और चुकि आदमी अभी वहां पर से रिकवर निवा काफी देर हम काफी गत्यवीदी होती थी नक्सल मोहमेंट होते थे क्या बर्तवाल में भी असर देखी जा रही है जहां तक हम लोग का अभी दूरिंट चल रहा है ऐसा अभी कोई मोमेंट नहीं लगा लेकिन चुकि यह अप्यार महां से मिले हैं इस तरह के चीजें मिली है राजक चीज और उनका बहुत सयोग मिला गाओं का लोगों को फोड़ा उनका परिजय था और इस वज़ा से हम लग पले रास्तों को जो है ब्लॉक किये ताकि कोई उसेरिया में ना है किसी तरह का आईडियोग्रा ऐसा चीज होने से कोई नुकसान नहीं